देखिए विश्व के एक महान विचारक ने कहा कि अगर आप भगवान को पाना चाहते हैं तो आप जिस प्रकार से भगवान की सेवा आप मंदिर, मस्जिद या फिर गुरुद्वारा में जो आराध्य देव है उनकी आप करते हैं उनको पाने के लिए, लेकिन उनको पाने का एक और साधारण तरीका है कि अपने बीच आप असहाय, विकलांग, गरीब और वैसे असहाय लोगों की अगर आप उसी निष्ठा के साथ अगर आप उनका मदद करते हैं तो आप भगवान की शरण में होंगे। भगवान आप पे वही विश्वास और अपना आशीर्वाद जो बनाए रखेंगे जो आप मंदिर जाके उनसे मांगते हैं। अभी इसी चीज को चरितार्थ करते हुए लगभग 10 सालों से सिंह सर्विसेज के जो डायरेक्टर हैं रमेश सिंह अपने दोनों बच्चों, अपनी बेटी और बेटा का लगातार मानव सेवा आश्रम सेक्टर फाइव आते हैं और यहाँ पर तमाम वो बच्चे आप देख सकते हैं कि जो विकलांग हैं, जो किसी छूटे बढ़े घर से हैं, कहीं जिनको घर से परित्याग कर दिया गया, वैसे बच्चे यहाँ पर रहते हैं और उनकी उनके साथ दस सालों से लगातार अपने बेटी और बेटा का यहाँ जन्मदिन दोनों दंपति आप देख सकते हैं मनाते हैं। आइए इनसे जानते हैं कि आज आ, क्या आ, यह जो दस सालों से जो कंटिन्यू बना हुआ है, आज दसवां आप बेटी का आप जन्मदिन मनाने जा रहे हैं रमेश जी, क्या फायदा मिला है इन सब बच्चों के साथ करने को? मेरे पास कहने के लिए आज बहुत कुछ नहीं है क्योंकि दस सालों से मैं लगातार देख रहा हूँ, आपके भी जीवन का शुरुआत देखा और अभी जो आप हैं वह भी देखा, क्या कहना चाहेंगे? सामने
देखिए, सबसे पहले तो मैं सभी D Focus के दर्शकों को बधाई देता हूँ और अपनी बेटी अश्वी आध्या के दसवीं जन्मदिन के शुभ अवसर पर सबसे अनुरोध करूँगा कि इसको आशीर्वाद प्रदान करें। और देखिए, हम तो दस साल से आ रहे हैं आपके साथ, आप भी मेरे साथ दस सालों से जुड़े हुए हैं। पहले यहाँ आश्रम की क्या स्थिति थी और आज क्या ये परिस्थिति है, हमने इसको पूर्ण रूप से लेके चला और हमने अपने जीवन में देखा है कि हर सुख आदमी खरीद सकता है, लेकिन ये बच्चों के साथ जो निःशक्त बच्चे हैं, सुन नहीं पाते हैं, बोल नहीं पाते हैं, कह नहीं पाते हैं, चल नहीं पाते हैं। एक छोटा सा बच्चा आप देखे होंगे केक काटने समय खड़ा नहीं हो पाया, तो ये बच्चों का पीड़ा कौन समझेगा और कैसे समझेगा? तो बड़े बड़े फाइव स्टार होटल में जाके आप एक लाख का पार्टी कर सकते हैं, सब चीज़ कर सकते हैं, लेकिन आप मंदिर भी जाते हैं तो कुछ सोच के जाते हैं कि भगवान हमको आशीर्वाद देंगे या कुछ ये, तो हम लोग उसी तरह एक भगवान का कृपा ही समझ के और इसको मंदिर समझ के ही हम लोग यहाँ माथा टेकते हैं, हर वर्ष आते हैं और ये सोचते हैं कि ये जो है ये प्रभु के रूप है और इस तरह से इन लोग को, इन लोग का आशीर्वाद मेरे बच्चों पे मिलता है। और आपसे लक्ष्मी जी कुछ छुपा हुआ नहीं है, D Focus से कुछ छुपा हुआ नहीं है।
दस सालों से मैं भी देख रहा हूँ, दस साल पहले कहाँ से आपने शुरुआत किया था, आज आप कहाँ हैं, तो क्या लगता है इन बच्चों का सेवा या अपने बच्चों के साथ इनका आशीर्वाद आपको मिला है?
संपूर्ण संपूर्ण इन बच्चों का आशीर्वाद संपूर्ण मेरे परिवार पे है, मुझ पर है। दस साल में हमने क्या तरक्की किया और किस तरह आगे बढ़ा, तो ये सिर्फ एक मेहनत नहीं है, इन लोगों का दुआओं है, इन लोगों का अंश है मेरे ऊपर, जो छोटे छोटे बच्चों का आशीर्वाद के स्वरूप में मिला है और सिंह सर्विस कहाँ से कहाँ पहुँचा है तो ये किसी से नहीं छुपा हुआ है। लेकिन मेरा यही मानना है कि जिस तरह ईश्वर का वंदना हम लोग करते हैं, इस बच्चों का हम लोग सेवा जो कर रहे हैं, ये बच्चों का कृपा हम लोग के ऊपर है। और हर तरह से देखिए, हम तो हर नगरवासी से और अपने सा, दोस्त साथी से भी कहेंगे कि आप लोग आएँ, काहे कि सब तो दान मकर संक्रांति को दान करते हैं, सब चीज़ करते हैं, वो ठीक है, आप करते रहिए, लेकिन इन बच्चों के बीच आके आप अपने खुशी का एक पल बांटिए और अपने इनकम से एक रुपया निकाल के दीजिए, फिर देखिए जो कृपा आपके ऊपर होगा, ये धरती पे और कोई आपको दे नहीं पाएगा, पूरा नहीं पाएगा। तो मेरा सभी नगरवासियों, हम तो दस साल हर साल से यही सबको विनती करते आए हैं कि ये बच्चों का जो रूप है, स्वरूप है, ये भगवान का ही then है। थोड़ी सी ईश्वर की कृपा इनके ऊपर कमी है, लेकिन ऐसा नहीं है कि धरती पे इनका रहने का हक नहीं है। तो आज हम लोग जैसे अपने बच्चों का ये मिठाई केक के साथ इन लोगों को भोजन कराएंगे और इन लोगों के साथ हम लोग जो अनुभूति करते हैं, सबसे निवेदन है कि वो आए और इन लोगों के साथ एक एक अपना सुख को और ये अपने कार्यक्रम को करें। ये लोग अपने आप को बहुत जीवन में अनुभव ये आगे कोशिश करेंगे कि आगे बढ़े।
देखिए, अभी तक हम लोग दस सालों से आगे थे, आते थे, लेकिन उनके माता पिता से ही बात कराते थे। आज आशवी आध्या दस साल की हो गई है। क्या कहना चाहोगी बेटी, आ, कितना खुशी मिल रहा है ऐसे बच्चों के? स्कूल में पढ़ती होगी, सभी फ्रेंड्स खेलने के लिए आते होंगे, आज शाम को घर पे भी केक कटेगा, लेकिन ऐसे बच्चों के साथ केक काट रही है, क्या कहना?
बहुत अच्छा लग रहा है। और मेरे को कुछ।
चलिए, रमेश सिंह की बातों को, उनकी बच्ची जो आशवी आध्या है जिसका आज जन्मदिन है, उनकी बातों को, लेकिन इस कड़ी को आगे बढ़ाने के लिए रमेश सिंह के साथ उनकी पत्नी सुरदीप्ति राय जो है वो हर साल यहाँ अपने पति को भी प्रेरणा देती हैं और तमाम जो उनके सिंह सर्विसेज के स्टाफ हैं वो लोग भी आए हुए हैं, हम लोग उनसे भी बात करते हैं।
बहुत अच्छा लगा।
सुरदीप्ति जी, क्या प्रेरणा रही दस सालों से यह जो भावना है वो बनी हुई है और क्या मैसेज देना चाहेंगे लोग?
मैसेज तो यही है कि आप लोग भी करिए, हमारे ही जैसा ठीक है, हमारे जैसा या हमसे भी अच्छा जो भी है करिए, लेकिन कुछ तो करिए। और जैसे बच्चियों का था कि उन लोग का शौक था कि थोड़ा श्रृंगार चाहिए
ऐसे
पिछले बार हम लोग आए तो श्रृंगार का डिमांड।
वो बेटे के जन्मदिन पे आए हुए थे हम लोग तो जैसे आप सजे हैं वैसे ही सजना है। तो एक तो आज फ्राइडे भी है, आज लक्ष्मी का दिन है, तो आज बच्चियों को देख के हमें तो आशीर्वाद ही मिलेगा। और जो भी यहाँ बच्चे हैं वो तो मतलब भगवान ही है, साक्षात भगवान ही है, उनके उनके स्वरूप ही हैं। और मनोकामना यही रहेगा कि लोग जहाँ भी रहे अच्छे से रहे, आगे बढ़े, खूब खुश रहे।
क्या क्या आज दे रही हैं बच्चों को श्रृंगार में?
श्रृंगार का सामान है सारा वही है, लिपस्टिक जैसे बच्चियां लगाती है जो पसंद कर हाँ।
ये दसवें साल में नए चीज आ गया। अभी तक आप केक लाती थी, खाना खिलाती थी, लेकिन इस बार जो यहाँ लड़कियां हैं उनके लिए श्रृंगार।
हाँ, एक्चुअली इन लोगों को प्रॉमिस किया हुआ था कि नहीं जो मुझे देखा तो उन्होंने बोला ऐसे ही चाहिए, ऐसे ही चाहिए जैसे आप लगाए हैं। तो बिंदी है, क्लिप्स है, काजल है, लिपस्टिक है।
अच्छा, कितना मन को भाव विभोर कर देता है ऐसी बच्चे जिनके माता पिता नहीं है, देखने के लिए उनको भी सजने का और संवरने का मन रहता है, लेकिन वो कर नहीं पाती हैं, आपसे मांगी, क्या कहें?
मांगी इसीलिए बहुत अच्छा लगा और भगवान देखिए मेरी लक्ष्मी का ही दिन है आज तो क्योंकि आज खुद मेरा पूजा है तो फिर वो मुझे भी लगा कि नहीं आज तो देना ही है, आज तो दान देना ही है। दान क्या ये as a form of gift है, तो ये तो देना ही था और बच्चियों के लिए तो ऑलवेज, बच्चे हो बच्चियों हो बट बच्चियों के लिए थोड़ा सा सॉफ्ट साइड है मेरा तो कभी भी है, हमेशा रहता है।
हाँ। सुना आपने इनकी बातों को, इस दंपत्ति की बातों को। आप भी अगर अपने बच्चों का जन्मदिन खास बनाना चाहते हैं और ऐसे बच्चों का आशीर्वाद लेना चाहते हैं तो अपने बच्चों का जन्मदिन या फिर किसी भी विशेष दिन जो आपके जीवन में अहम होता है उसे मनाने के लिए आप सेक्टर फाइव मानव सेवा आश्रम आए, यहाँ उन उन बच्चों के साथ अपने उस दिन को खास बनाए। आप विश्वास करेंगे, आप देखेंगे कि आपके जीवन में नई उमंग और जो भी आपकी भावनाएं हैं वह जरूर, जो चाहत है वह पूरा होगा। क्योंकि अगर आप इन बच्चों का सेवा कर रहे हैं तो आप डायरेक्ट ऊपर वाले के शरण में हैं। आप जिस धर्म को मानते हो वो ऊपर वाला आपको आपकी हर मनोकामना को पूर्ण करेगा। कैमरा पर्सन भोला के साथ मैं जय लक्ष्मी नारायण, मानव सेवा आश्रम, सेक्टर फाइव।